दोस्तों, सीटीईटी और स्टेट टीटी को लेकर लगभग तीन दिनों की बहस सुप्रीम कोर्ट में पूरी हो चुकी है और इस पूरी बहस का जो सार संक्षेप है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सारे बिंदुओं को मैंने यहाँ पर नोट कर लिया है और जो प्रमुख बिंदु हैं उन पर चर्चा करेंगे। तो देखो, ये जो पूरा का पूरा केस रहा ना, वो इस बात पर यहाँ पर केंद्रित रहा और फ्रेम किया गया कि अगर कोई स्टेट अपने यहाँ टीईटी की परीक्षा करवाता ही नहीं है, मतलब उसके यहाँ टीईटी की परीक्षा हो ही नहीं रही है। जैसा कि झारखंड में अगर बात करें तो 2016 के बाद वहाँ पर टीईटी की परीक्षा नहीं हुई। अब वहाँ पर एक शिक्षक भर्ती आती है, तो इस शिक्षक भर्ती में अगर वो ये बात कहें कि हम सिर्फ अपने स्टेट की टीईटी को ही लागू करेंगे और सीटीईटी को मान्य नहीं करेंगे, तो ऐसी कंडीशन में, क्योंकि वहाँ पर टीईटी की परीक्षा विगत आठ वर्षों से नहीं हुई है, 2016 के बाद झारखंड में टीईटी नहीं हुई है, तो सीटीईटी वालों को मान्यता मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। तो सारा जो मतलब केस रहा वो इसी बिंदु पर यहाँ पर चर्चा का विषय रहा और बहुत सारे पक्ष और विपक्ष में इस पर जो है पॉइंट्स रखे गए हैं। और फिलहाल अगर देखा जाए तो ये जो पूरा मामला है वो केवल एक स्टेट का नहीं होगा, ये पूरे भारत पर लागू होने वाला है, इसलिए ये जो सुनवाई है ये काफ़ी अहम है। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोगों ने यहाँ पर देखा कि ये डायरी नंबर बावन तेरह बटा दो हज़ार चौबीस Parimal Kumar V S the state of Jharkhand, और आज कोर्ट नंबर आठ में इस पर जो सुनवाई हुई है, सुनवाई के बाद ऑर्डर को रिजर्व रख लिया गया है। अभी ऑर्डर आया नहीं है, लेकिन फिलहाल जो पॉइंट्स यहाँ पर रखे गए हैं सभी पॉइंट्स मैंने यहाँ पर नोट कर लिए हैं। और सुनवाई के दौरान माननीय न्यायाधीश ने यह भी कहा कि अब ये जो सुनवाई चल रही है केवल झारखंड से संबंधित नहीं है, बल्कि अब पूरे भारत के उन सभी स्टेट पर लागू होगी जो कि अपने यहाँ स्टेट टीईटी की परीक्षा नहीं करवा पा रहे हैं। तो देखो यहाँ पर क्या है मामला, यहाँ पर ये नहीं है कि यह सीटीईटी मान्य होगा या फिर स्टेट टीईटी मान्य होगा, मतलब सीटीईटी मान्य होगा या फिर झारखंड की टीईटी मान्य होगी। बात यहाँ पर यह है कि अगर हम झारखंड के परिप्रेक्ष्य में देखें तो झारखंड में तो डोमिसाइल नीति लागू है, यानी कि झारखंड में शिक्षक वही बनेगा जो कि झारखंड का निवासी होगा। तो वहाँ पर जो सीटीईटी वाले हैं वो भी झारखंड के ही हैं और जो जेटीईटी वाले हैं वो भी झारखंड के ही हैं। वहाँ पर कोई बाहर तो वाला तो जा नहीं रहा है कि सीटीईटी कहीं से भी किसी भी स्टेट को आप वहाँ पर एंट्री दे रहे हैं। तो मामला यहाँ पर इसका नहीं है कि सीटीईटी मान्य होगा तो सभी स्टेट वहाँ पर लागू हो जाएंगे, मतलब एक तरीके से जैसे बिहार में हुआ था कि सभी स्टेट को लागू कर दिया गया था, सभी स्टेट को मौका मिला था, ऐसा तो है नहीं, वहाँ पर तो डोमिसाइल लागू है। तो यहाँ पर मुख्य बात यह है कि सीटीईटी और टेट में जो चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, जो उनका सिलेबस है, उसमें कितना अंतर है। अब यहाँ पर एक बिंदु और भी है कि कोई भी स्टेट, कोई भी राज्य निश्चित रूप से वो ये ज़रूर मतलब तय करेगा, मानेगा कि वहाँ के जो बच्चे हैं, उसके राज्य के जो बच्चे हैं, उनको पढ़ाने के लिए जो मुख्य बिंदु है, वहाँ का जो कल्चर है, जो संस्कृति है और जो भाषा है, वो क्षेत्रीय जो अध्यापक हैं उनको आनी चाहिए। अगर मान लेते हैं कि आ, कोई एक ऐसा स्टेट है जहाँ पर अगर आपकी नियुक्ति हो जाए और वहाँ का जो लोकल लैंग्वेज है, वहाँ का जो कल्चर है, उससे आप परिचित ही ना हो तो आप बच्चों को पढ़ाएंगे क्या? तो ये तो राज्यों के अधिकार में है कि वो अपने यहाँ सीटीटी को लागू करते हैं या फिर नहीं करते हैं। मतलब एक तरीके से अगर देखा जाए तो सीटीटी को लागू करना या लागू ना करना ये पूरी तरह से स्टेट की अपनी जो है मतलब उसका अपना अधिकार है और स्टेट चाहे तो सीटीटी को लागू कर सकता है और सीटीटी को लागू नहीं भी कर सकता है। अगर उसे लगता है कि हाँ सीटीटी हमारे यहाँ सही रहेगा तो ठीक है, नहीं सही रहेगा तो ठीक है, वो अपनी टीईटी करवाएगा। लेकिन यहाँ पर एक बड़ा बिंदु जो सामने आता है वो ये है कि झारखंड में तो टीईटी 2016 के बाद हुई नहीं, जबकि वहाँ पर जो संबंधित कोर्सेज हैं शिक्षक भर्ती से संबंधित वो तो चल रहे हैं। वहाँ पर डीएलएड के समकक्ष जो कोर्स हैं यानी कि प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए जो कोर्स करवाए जाते हैं वो भी चल रहे हैं और साथ ही साथ बीएड वगैरह के कोर्स भी चल रहे हैं। तो अगर आप या कोई भी स्टेट या झारखंड में अगर 2016 के बाद कोई भी टीईटी की परीक्षा नहीं हुई और सीटीईटी को आप मान्य नहीं करेंगे तो ऐसी स्थिति में अगर वहाँ पर शिक्षक भर्ती आ रही है, आपने डोमिसाइल भी लागू कर रखा है, तो वहाँ पर आवेदन करेगा कौन? तो नोटिफिकेशन जारी होने के बाद, जो कि एक बिंदु ये कहा गया कि नोटिफिकेशन जारी होने के बाद अमेंडमेंट किया जा सकता है या नहीं, तो यहाँ पर यह बिंदु भी कहा गया कि ठीक है, झारखंड में जो नोटिफिकेशन था शिक्षक भर्ती का जब जारी किया गया तो राज्य सरकार ने इसमें स्वयं इकाई बदलाव किए थे। उसके बाद फिर हाई कोर्ट के द्वारा सीटीईटी को मान्य किया गया। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि हाई कोर्ट के आदेश के बाद मान्य किया गया, यहाँ पर मुख्य बात यह था कि राज्य ने खुद ही उसके पहले ही अपना जो नोटिफिकेशन है उसमें चेंज किया था। तो यहाँ पर यह बात नहीं है। अब यहाँ पर मुख्य बात यह है कि क्या राज्य सरकार अपनी नियमावली खुद बना सकती है या नहीं, कि वो सीटीईटी को रखे या ना रखे, या फिर यहाँ पर यह देखना होगा कि क्या एनसीटीई को मतलब इतना अधिकार है कि वो किसी राज्य को फोर्स कर सके कि आ, मतलब आप सीटीईटी को आ, मतलब मान्यता दें या ना दें। तो यहाँ पर मुख्य बिंदु ये नहीं था। और यहाँ पर यह भी माना गया कि सीटीईटी को लागू करना या नहीं लागू करना ये राज्य का अपना अधिकार है। लेकिन कंडीशन यहाँ पर क्या बन रही है कि अगर शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी की परीक्षा हो नहीं रही है तब ऐसी कंडीशन में क्या विकल्प रखा जाएगा। लैंग्वेज और कल्चर ये राज्यों के लिए प्राथमिकता का विषय होता है, लेकिन देखना होगा कि क्या सीटीईटी पास जो अभ्यर्थी हैं वो झारखंड के बच्चों को इन दो पैरामीटर्स पर पढ़ा पाएंगे या नहीं पढ़ा पाएंगे। तो ये बातें हैं। लेकिन यहाँ पर मुख्य बिंदु ये नहीं है, मुख्य बिंदु यहाँ पर सीटीईटी के पक्ष में ये जाता है कि क्योंकि स्टेट टीईटी की अगर परीक्षा नहीं हो रही है तो ऐसी कंडीशन में फिर जो है सीटीईटी के अलावा क्या विकल्प है, ठीक है। तो सीटीईटी के अलावा क्या विकल्प है, ये चीज़ यहाँ पर है। और अगर टीईटी की परीक्षा नहीं हो रही है तो क्या इसका मतलब कि आ, सिर्फ जैसे 2016 में टी 2016 में झारखंड में टीईटी हुई तो क्या 2016 वाले ही केवल अप्लाई करेंगे, उसके बाद के जो बच्चे आए हैं लगभग आठ साल का समय बीत चुका है, तो क्या उनको अधिकार नहीं कि वो शिक्षक बने? और कई सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर आसाम का भी एग्जाम्पल दिया गया। आसाम में भी एक अलग प्रकार का लैंग्वेज और कल्चर है, लेकिन फिर भी वहाँ पर टीईटी की परीक्षा का आयोजन नहीं होता है। और ये भी कहा गया कि वहाँ पर सीटीटी को मान्यता दी गई है, वहाँ का जो स्टेट है आसाम स्टेट ने सीटीटी को मान्यता दी है और अभी तक कोई कंप्लेन वहाँ से प्राप्त नहीं हुई है। जैसे कि यह माना जाता है ना कि लोग खुद ही मतलब वहाँ की जो भाषा है, लैंग्वेज है, जब अपने आप को वहाँ पर सक्षम पाएंगे तभी तो अप्लाई करेंगे। और आप खुद इसको तय कर सकते हैं कि ठीक है, अगर आप यहाँ के कल्चर और लैंग्वेज से परिचित नहीं हैं तो भैया ठीक है, आपको हम बाहर कर देंगे। ये सारी चीज़ें हैं। फिलहाल फ्रेंड्स पूरी सुनवाई हो चुकी है, आज तीन दिनों में सुनवाई पूरी हुई है और जो ऑर्डर है वो रिजर्व हो चुका है, लेकिन अभी ऑर्डर जो है वो आउट नहीं हुआ है। तो ऑर्डर को आने दीजिए, उसके बाद आपको फाइनली पता चल जाएगा कि आखिर यहाँ पर जो मुख्य बिंदु है टीईटी वर्सेस सीटीईटी को लेकर, तो उसमें आ, मतलब क्या फैसला सामने आता है। तो आज का जो सार सारांश था और यही तीन दिनों का सार सारांश रहा है, तो सारी बातें उम्मीद करता हूँ कि अब आप समझ गए होंगे। फिलहाल आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं और जैसे ही ऑर्डर आता है हम आपको बताएंगे कि ऑर्डर में अंततः क्या ऑर्डर आया है। Thank you so much. अगर ये पूरी बात आपको मतलब जो पूरा तीन दिन की सुनवाई थी उसका सार संक्षेप आपको समझ में आ गया है और आपको लगता है कि कंक्लूज़न आपको ठीक ठाक लगा है, तो वीडियो को लाइक करके हमें एक बार ज़रूर बता दीजिएगा कि हाँ आपको ये वीडियो पसंद आया। शेष अगले वीडियो में, तब तक के लिए आगे दीजिए। नमस्कार, जय हिंद।